इस वीडियो लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। I am Tarun from government polytechnic Alapur Badaun. Today in this video lecture I will discuss about the scalar and vector quantity. सदिश और अदिश राशि से आप क्या समझते हैं, एग्जाम्पल्स, किसी भी vector को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और different type of vectors, कौन कौन से vectors होते हैं, क्या क्या डेफिनेशंस होते हैं, वो आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। चैप्टर सेकंड के अंदर जो पॉइंट्स है वो 2.1 आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, scalar and vector quantity, then example, representation of vector and type of vector. तो 2.1 वाले टॉपिक को आज हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। इसके पहले के जो टॉपिक्स हैं वो वीडियो मेरे चैनल्स पर है, आप उसको देख सकते हैं। तो first scalar quantity, scalar quantity को हम लोग अदिश राशि भी बोलते हैं। मीन्स अदिश राशि जो क्वांटिटी है, जो राशि है, फिजिकल जो क्वांटिटी है, भौतिक राशि, उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, सदिश राशि और अदिश राशि। अदिश राशि नाम से ही लगता है कि बिना दिशा के अदिश राशि, scalar quantity मीन्स ऐसी क्वांटिटी जिसको रिप्रेजेंट करने के लिए केवल केवल मैग्नीट्यूड की आवश्यकता होगी, डायरेक्शन की नहीं, उसी को scalar क्वांटिटी कहते हैं। मीन्स कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है, आप उसका नाम बताइए और उसका मेजरमेंट, उसकी वैल्यू बताइए तो वो काफ़ी है, सफिशियंट, वो सेंटेंस कंप्लीट होगा, तो उसी को हम लोग scalar क्वांटिटी कहते हैं, डायरेक्शन की बात नहीं करते। जैसे कि हमने एग्जाम्पल में बात की द्रव्यमान, हमने कहा जो मास है किसी का वो फाइव के जी है, तो फाइव के जी को बताने के लिए हमें कोई दिशा नहीं बतानी है, फाइव के जी अपने आप में कंप्लीट है। तो ऐसा कोई अगर मेजरमेंट है, जैसे हमने एरिया की बात की, किसी का एरिया कितना है, 200 मीटर स्क्वायर है, तो ठीक है 200 मीटर स्क्वायर है, उसमें दिशा की तो कोई बात नहीं होगी। किसी का आयतन 5 लीटर है, किसी का आयतन 2 लीटर है, किसी का आयतन 1 लीटर है, तो अगर 1 लीटर आयतन है तो उस 1 लीटर आयतन में हमें कुछ बताना नहीं है कि हाँ एक, एक लीटर आयतन लेफ्ट साइड में होगा, एक लीटर आयतन राइट साइड में होगा, ऐसे कुछ दिशा तो नहीं बतानी। तो अगर ऐसी कोई फिजिकल क्वांटिटी जिसमें दिशा नहीं बतानी, केवल केवल उसकी वैल्यू बतानी होगी, मैग्नीट्यूड बताना, परिमाण बताना होगा, उसको हम लोग अदिश राशि कहते हैं। टाइम है, हमने आपको बताया टाइम 10 सेकंड है, 20 सेकंड हुए, लेक्चर का भी 2 मिनट हुए हैं, तो वो 2 मिनट या 10 सेकंड उसमें हमें आपको दिशा नहीं बतानी, उसको left right up and down की बात आपको नहीं करनी है, केवल आपको वैल्यू बतानी है, तो वो सेंटेंस आपका कंप्लीट होता है। तो ये सब के सब जो क्वांटिटी है, scalar क्वांटिटी है, इनको केवल आपको वैल्यू बतानी है, दिशा की बात नहीं करनी है, तो अपने आप में कंप्लीट होगा। इसी को हम लोग अदिश राशि या scalar क्वांटिटी कहते हैं। चलिए next, vector quantity. Vector quantity सदिश बोलते हैं इसको हिंदी में, सदिश।
सदिश का मतलब दिशा के सहित, जिसमें आपको दिशा भी बतानी होगी। जब तक आप दिशा नहीं बताएंगे जब तक वो सेंटेंस कंप्लीट नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखें। मीन्स ऐसी भौतिक राशि जिसमें मैग्नीट्यूड और दिशा दोनों होगी उसी को हम लोग सदिश राशि या vector क्वांटिटी कहते हैं। जैसे एग्जांपल्स में आप देखिएगा कि अगर आपको डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट की अगर मैं बात करता हूं तो आपको किसी चीज को डिस्प्लेसमेंट, किसी को खिसकाना होगा तो आपको बताना है कि इधर इतना डिस्प्लेसमेंट किया, मैंने कोई वस्तु रखी थी, ये लेफ्ट साइड में मैंने खिसका दिया, राइट साइड में चेंज किया या अप एंड डाउन में चेंज किया। तो आपको यहाँ पर दिशा भी बतानी होगी और दिशा बताने से तभी वो कंप्लीट माना जाएगा कि हाँ वो डिस्प्लेसमेंट इस साइड में हुआ है। क्या आपकी बुक रखी हुई थी, आपने उसको डिस्प्लेसमेंट आपने उसमें चेंज किया उसकी पोजीशन और लेफ्ट साइड में उसको आपने दो मीटर पर रख दिया। तो आपको डिस्प्लेसमेंट में वैल्यू भी और दिशा भी आपको बतानी होगी। जैसे आप इस डायग्राम में देखिएगा, ये फोर्स लगेगा, ये एक कार्टून बना हुआ है और आपको बल लगाना है। तो बल लगाने के लिए क्या करना होगा, आपको दिशा भी है, बल तो है ही। अगर किसी डोर पर, गेट पर आप बल लगाते हैं, पुल करें या पुश करें, या तो उसको अंदर की तरफ खींचेंगे, अंदर की तरफ दबाना होगा या बाहर की तरफ खींचना होगा। तो दोनों ही स्थिति में आपको दिशा भी बतानी है कि अंदर की तरफ या बाहर की तरफ। बल तो लगेगा ही, बल तो उसको लगाना ही है, बट दिशा भी तो बतानी होगी। तो ऐसी स्थिति में ऐसी क्वांटिटी को हम लोग सदिश राशि बोलते हैं। फोर्स है, एक्सेलरेशन है, वेलोसिटी है, ये सब के सब कैसे होंगे हमें बताना होगा कि इसमें जो दिशा है वो इतनी दिशा है। अब दोनों में क्या होगा, scalar वर्सेस vector. Scalar में नंबर है और यूनिट आपने बता दी, फाइव के जी आपने बता दिया, फाइव और के जी, फाइव नंबर है, ये यूनिट है। Vector में आपको क्या करना पड़ेगा, दस है, न्यूटन है और राइट में है, तो आपको ये नंबर है, ये मात्रक होगा और ये इसकी दिशा है, तो आपको दोनों चीजें बतानी होगी। अगर कोई आदमी यहाँ पर खड़ा हुआ है और उसको लाइब्रेरी जाना है तो आपको ये तो बताना होगा कि लाइब्रेरी 0.5 माइल पर तो है, बट इधर चलना है, अगर इधर जाना है या इधर जाना है, तो आपको उसकी दिशा भी बतानी होगी, तभी वो लाइब्रेरी तक पहुंच पाएगा। आपने उसको दिशा नहीं बताई, बस ये बता दिया कि यहाँ से 0.5 माइल्स पर है लाइब्रेरी। अब देखिए वो हो सकता है बच्चा इधर जाना शुरू कर दे तो यहाँ पे 0.5 जाएगा तो लाइब्रेरी नहीं मिलेगी, फिर वो इधर जाएगा तो भी नहीं मिलेगी, इधर जाएगा तो भी नहीं मिलेगी। तो आपको सही लोकेशन पर पहुंचाने के लिए उसको डिस्टेंस और दिशा भी बतानी होगी, तभी वो उस स्थान पर पहुंच सकता है। तो ये scalar और, और जो vector के बीच का जो डिफरेंस है ये कॉमन डिफरेंस है। अब vector क्या होते हैं, आप इस vector को समझिएगा। Vector को अगर आपको रिप्रेजेंट करने की बात आती है तो उसको एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं, ये तीर से रिप्रेजेंट करते हैं। ये इसका टेल है और ये हेड है। जब धनुष होता है, जब आप धनुष में तीर रखते हैं तो तीर हमेशा ध्यान रखना, अगर ऐसे तीर बना हुआ है तो यही इसके चलने की दिशा होती है।
आग मीन्स ये इसका बैक है, ये इसका बैक होता है और ये इसका फ्रंट है, ऐसे ही चलता है। तो ये जो तीर जब धनुष में आप लगाते हैं जो चलता है तो वही दिशा हम लोग यहाँ पर भी यूज करते हैं, आगे की तरफ की दिशा होती है। मीन्स इसके चलने की दिशा, तीर के चलने की दिशा धनुष से जब निकलते हैं तो वही दिशा हम लोग यहाँ पर भी फॉलो करते हैं। मीन्स ये इसका हेड होगा और ये इसका टेल होगा। अब बात आती है इसकी लंबाई की, इसकी लेंथ की, यहाँ से यहाँ तक इसकी जो लेंथ होगी वो मैग्नीट्यूड बताएगी। मैग्नीट्यूड का मीन्स क्या होगा कि मानो ये एक vector है और ये एक vector है, ये फाइव न्यूटन लिखा हुआ है, तो आप देखो ये दिखने में थोड़ा जस्ट इससे डबल लग रहा है, तो आप ये मान के चलिए दस न्यूटन होगा। दिशा सेम है, दिशा इसकी सेम होगी। रीजन कि देखो यहाँ से यहाँ तक तो पांच परिमाण है इसका, और ये भी पांच आप मान लीजिए तो पांच और पांच दस न्यूटन बन जाएगा। मीन्स जो लंबाई है तीर की वो vector का क्या है, परिमाण है, मैग्नीट्यूड बताता है। तो यहाँ पर दो चीजें हैं, एरो की जो दिशा है वो चलने की दिशा है, वही आपके vector की दिशा होगी, और जो एरो की जो लंबाई है वो लंबाई मैग्नीट्यूड होगी। छोटा एरो छोटा मैग्नीट्यूड, कम मैग्नीट्यूड, और बड़ा एरो मीन्स ज्यादा बड़ा मैग्नीट्यूड। तो मीन्स लंबाई से आप अंदाजा लगा सकते हैं उस vector के मैग्नीट्यूड की। तो ये vector का रिप्रेजेंटेशन है कि vector को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। Vector के जो चलने हैं, जो दिशा हम बताएंगे वो धनुष में जब तीर आप यूज करके चलाते हैं तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि तीर ऐसे ये बैक हो और ये फ्रंट, ये आगे की तरफ जाएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है। ऐसा आप धनुष बनाएंगे तो चलेगा ही नहीं, वो चलेगा या किसी को क्या इंजरी, कोई घायल तो होगा नहीं उससे। तो दिशा जो होगी धनुष में उसी दिशा को हम यूज करते हैं, यहाँ पर भी यूज करते हैं। लंबाई का आपको कंसेप्ट सेम रखना है कि जो धनुष जो एरो है उसकी जो लेंथ है वो मैग्नीट्यूड बताते हैं। इस पॉइंट को भी आपको नोट करना है। तो दो चीजें यहाँ पर है, दिशा और मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड मीन्स उसकी लंबाई, दिशा मीन्स उसकी एरो की जो दिशा होगी। तो दोनों चीजें आपको यहाँ पर क्लियर होनी जरूरी है। अब type of vector है, मीन्स vector कितने टाइप्स के होते हैं वो भी हमें यहाँ पर डिस्कस करना है। Vector का ये नोटेशन है, ये इसका इनिशियल पॉइंट होता है और ये इसका लास्ट पॉइंट है। तो पहला जो vector है जिसका नाम जीरो vector या नल vector रखा जाता है। अगर कोई ऐसा vector हो कि जिसका इनिशियल पॉइंट और जो लास्ट पॉइंट है जिसको टर्मिनल पॉइंट कहते हैं वो एक ही हो, उसको हम लोग नल vector बोलते हैं, जीरो vector बोलते हैं। कि शुरू भी वही है और खत्म भी वहीं पर ही होगा, तो ऐसे vector को जीरो vector बोला जाता है। दूसरा जो vector है वो यूनिट vector है, एकांक, एकांक vector. एकांक का मतलब ऐसा vector जिसका मैग्नीट्यूड वन हो, जिसका परिमाण वन हो, उसको हम लोग एकांक vector बोलते हैं, यूनिट vector बोला जाता है।
Co initial vector, co initial vector में क्या होगा कि अगर किसी vector का इनिशियल पॉइंट सेम हो, प्रारंभिक जो बिंदु है, ये प्रारंभिक बिंदु है, अगर ये बिंदु सेम है, इनिशियल पॉइंट अगर सेम है दो या दो से अधिक vector के, तो हम उसको को इनिशियल vector कहते हैं। इसका मतलब इन सबके स्टार्टिंग पॉइंट एक जैसे ही है। को लीनियर पॉइंट, लीनियर पॉइंट में हमें क्या करना होगा कि जो vector है वो समानांतर होंगे, पैरेलल लाइन होगी, समानांतर लाइन होगी, हम उसको कोलिनियर बोल सकते हैं। इक्वल vector की बात करते हैं हम लोग, समान vector, कि ऐसे vector उसका मैग्नीट्यूड भी सेम हो और डायरेक्शन भी, दोनों ही सेम हो। मालूम पड़ा मैंने साइज भी इतना ही बना दिया, दोनों ऐसे बिल्कुल सेम है, तो ऐसे vector को आप क्या कह सकते हैं, इक्वल vector बोल सकते हैं। इक्वल इक्वल है, दिशा भी सेम है और उसकी जो लंबाई है एरो की वो भी सेम है, इसको हम लोग इक्वल vector बोलते हैं, समान vector बोल सकते हैं। Like vector, like vector means एक ऐसे दो, दो vectors होंगे, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, कि जो एक ही डायरेक्शन में काम करते हैं, सेम डायरेक्शंस में होंगे और एक जैसे ही होंगे, उसको लाइक vector कहते हैं। और जो एक दूसरे के अपोजिट होंगे उसको हम लोग डायरेक्शंस 180 डिग्री हो सकती है, एक, एक लेफ्ट की तरफ है, दूसरा राइट की तरफ होगा, तो उसको हम लोग अनलाइक vector कहते हैं। तो ये ऐसे vectors के अलग-अलग नाम रखे हुए हैं कि अलग-अलग टाइप है, इससे ज़्यादा भी टाइप्स हो सकते हैं vector के। हम लोगों ने यहाँ पे लिमिटेड vector को कवर किया हुआ है। तो सिंगल सिंगल लाइन डेफिनेशंस होते हैं इन vector की, तो आप सभी को ये जानना ज़रूरी है। Thank you for watching this video. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक अधिक से अधिक बच्चों के बीच इसको शेयर करें। Thank you.